हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों, मिल गया है एचडीएफसी बैंक का ग्रीन कार्ड। इस ग्रीन कार्ड का क्या उपयोग है, ये बीस रुपये में इसका चार्ज है और इसका डेट देख सकते हैं 2030 तक ये अवेलेबल है, इसका उपयोग कर सकते हैं। और ये ग्रीन कार्ड किस काम में आता है पूरा वीडियो में मैं बताऊंगा, तो चैनल पे पहली बार है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। इसी तरह की लेटेस्ट वीडियो इस चैनल पे आपको रेगुलर मिलता रहता है। तो दोस्तों, ये जो है SBI Green Card है। ग्रीन के अगर आप पैसा डिपॉजिट करना चाह रहे हैं, किसी भी SBI branch से पैसा जमा करना चाह रहे हैं, तो ये ग्रीन कार्ड आपके लिए बेस्ट साबित होगा। अब हर SBI branch में इस ग्रीन कार्ड का उपयोग किया जा रहा है, आपको दिया जा रहा है, ताकि आपको फॉर्म फिलअप ना करना पड़े पैसा जमा करने के लिए। ये ओनली पैसा जमा करने के लिए ग्रीन कार्ड आपको दिया जाएगा। इसे आप केवल डिपॉजिट कर सकते हैं, इससे विड्रॉल नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये जो है ग्रीन कार्ड, आपको एक फार्म फिलअप करना होगा और फॉर्म फिलअप करके अपना फ़ोटो लगा के एक आईडी आधार कार्ड आप लगाकर एक ग्रीन कार्ड ओनली बीस रुपये में अपने अकाउंट से अटैच करवा सकते हैं। इस ग्रीन कार्ड का दोस्तों जो चार्ज है केवल बीस रुपये है, एक बार देना है, उसके बाद आपके अकाउंट से एक्टिवेट कर दिया जाएगा। आप किसी भी SBI branch में जाके पच्चीस हज़ार रुपये पर डे आप डिपॉजिट कर सकते हैं। हर SBI branch में ये एक्सेप्टेड है। ये कार्ड आप लेकर जाएंगे, आपको कोई फॉर्म फिलअप नहीं करना है। पच्चीस हज़ार से नीचे आप जो भी अमाउंट जमा करना है इससे आप जमा कर पाएंगे। और इसके पीछे की तरफ आपका अकाउंट नंबर दिया जाए, लिख दिया जाएगा और आपका नाम लिख दिया जाएगा। यहाँ कोई सीवीवी नहीं है, यहाँ कोई कार्ड एक्सपायरी डेट नहीं है। ये अगर आपका कार्ड इस कोई हैक कर नहीं हो पाएगा, क्योंकि इस कार्ड में ना तो सीवीवी है, केवल कार्ड नंबर है और इसी कार्ड से आप विड्रॉल नहीं कर पाएंगे, केवल डिपॉजिट ही कर पाएंगे। तो ये है दोस्तों SBI Green Card देख सकते हैं। इस ग्रीन कार्ड से आप केवल डिपॉजिट कर सकते हैं। इस ग्रीन कार्ड का काम केवल डिपॉजिट ही करना है। तो ये है दोस्तों SBI का ग्रीन कार्ड और काफ़ी शानदार लुक में ये कार्ड है दोस्तों। ये कार्ड आप आसानी से किसी भी SBI branch से जाकर ले सकते हैं। इस कार्ड का जो डिपॉजिट लिमिट है केवल पच्चीस हज़ार रुपये पर डे और दूसरे दिन भी पच्चीस हज़ार रुपये आप डिपॉजिट कर सकते हैं, उससे ज़्यादा आप डिपॉजिट नहीं कर पाएंगे एक दिन में। तो काफ़ी शानदार कार्ड है। ये कार्ड हर जगह एक्सेप्टेड है, देख सकते हैं लिखा है green green card, SBI green card, green redeem card है ये, और इससे आप पच्चीस हज़ार रुपये तक डिपॉजिट कर पाएंगे। ये कार्ड बनवाने के लिए आपको छोटा सा काम करना होगा, एक फॉर्म लेना होगा SBI bank से, एक अपना फ़ोटो लगाना होगा, अपना अकाउंट डिटेल भरना होगा, अपना नाम भरना होगा और उसके बाद बीस रुपये चार्ज आपको जहां एक कैश डिपॉजिट होता है वहाँ से बीस रुपये चार्ज आपसे लिया जाएगा और ये कार्ड एक्टिवेट करके आपके अकाउंट से दे दिया जाएगा। और बैक साइड में कुछ इस तरह से है ये कार्ड, देख सकते हैं। बैक साइड में आपका अकाउंट नंबर लिख दिया जाएगा, आपका नाम, और उसके बाद यहाँ कोई सीवीवी नहीं है जैसे एटीएम कार्ड में होता है। तो इस तरह से है बैक साइड में एटीएम कार्ड, ये ग्रीन कार्ड। और इस ग्रीन कार्ड का उपयोग आप कर सकते हैं आसानी से, इसमें कोई दिक्कत नहीं है और इससे कोई आपका पैसा हैक होने की ज़रूरत नहीं है कि कोई दिक्कत हो जाए जैसे एटीएम कार्ड में रहता है। और ये ग्रीन कार्ड आप एक बार ले लेंगे तो देख सकते हैं इसका लिमिट जो है 2030 तक दिया गया है। आप एक बार लेंगे तो छः सात साल, सात साल, आठ साल आपके लिए वैसे ही निकल जाएंगे। फिर आपको आठ साल बाद ही बीस रुपये खर्च करना होगा, फिर डिपॉजिट करने के लिए ग्रीन कार्ड ले सकते हैं। एक बार एक ग्रीन कार्ड लेने पर आपका जो फॉर्म भरने का कोई दिक्कत नहीं होगा, आपको फॉर्म फिलअप करने की ज़रूरत नहीं है, आप डिपॉजिट कर सकते हैं कितना भी बार, दिन में एक बार आप पच्चीस हज़ार जमा कर सकते हैं और आपको फॉर्म फिलअप करने की कोई ज़रूरत नहीं होगा। तो दोस्तों ये है एसबीआई का ग्रीन कार्ड और कैसा लगा ये वीडियो बताइएगा। कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, रिप्लाई मैं ज़रूर करूंगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thank you for watching.